आपके अपने यूट्यूब चैनल उत्रा खंडूटी में दोस्तों ये एक बहुत ही अर्जेंट वीडियो होने वाली है आप सभी के लिए और अर्जेंट के साथ ही आप लोगों को इसमें एक बहुत ही बड़ी खुशकबरी भी मिलने वाली है मतलब आप लोग खुश हो जाओगे जो अपगेट मैं आपको बताने वाला हूँ वैसे तो आपने थमनेल पर देखी लिया होगा लेकिन बीपली मैं इस वीडियो में आपको कम्प्लीट बताने वाला हूँ तो चलो फिर करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट सो दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कि without registration आप चारो धामों में से किसी भी धाम में दर्शन नहीं कर सकते because registration एक आपका record होता है जो भी यातरी चार धाम यातरा करने आता है उसमें आपकी एक record होती है registration form में लबो अधार कार्ट से link होता है उसमें आपकी emergency detail भी होती है by chance कुछ miss happening हो जाती है तो registration में जो emergency person है उनको बताया जा सकता है तो बहुत mandatory और काफी useful thing होती है ये चार धाम यातरा के लिए registration form तो अब क्या है कि registration तो limited है per day के according चार धाम में सभी धामों के लिए मतलब limited है कैदारना धाम में 15,000 per day में दर्शन कर सकते हैं श्रतालू ऐसे ही सभी धाम के अलग-अलग separate है और दोस्तों मेरे पास इतने सारे comments आ रहे हैं इतने सारे WhatsApp, messages आ रहे हैं, DMs आ रहें Instagram पर कि हमको तो यही नहीं पता था कि registration भी करना पड़ता है यातरा पल जाने से पहले और अब वो देख रहे हैं अपरेल में उनको यातरा करनी है अब अपरेल के slot देख रहे हैं तो फुल हो चुके हैं 10th May तक के मुझे लगता है slot फुल हो चुके हैं तो अब वो कैसे करेंगे तो काफी मुश्किल है without registration यातरा करना बट दोस्तों जो मैं आपको अपडेट बताने वाला हूँ वो खुशकबरी है मैंने आपको पहली ही बताया है मतब खुश हो जाओगे आप चलो बता देता दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि जो limitation थी registration में उसको अब खतम कर दिया गया है कोई limitation नहीं है परडे में जो धाम में दर्शन करने की शरधालू की limit थी उससे खतम कर दिया गया है ये बिल्कुल latest update है अभी declare हुआ है government की तरफ से और मुझे लगता है आपको किसी ने नहीं बताया हुआ किसी channel पर आपने नहीं देखा हुगा official update है मेर पास आया है मैं आपको भी proof भी दिखा दूँगा मुख्यमंतरी सची वाले से ये notice भी declare हुआ है तो मुझे लगा है क्यों आपको बताना चाहिए because आप लोग बहुत परिशान हो रहे हो तो family जैसे आप परिशान नहीं होने देंगे हैं तो ये जो update है registration से related है limitation का तो मैं आपको government की तरफ से जो update declare हुआ है notice declare हुआ है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ तो आप देख सकते हो screen पर मुख्यमंतरी सची वाले date आप देख सकते हो 21st April 2023 और सभी के नाम दियो हुए है यहाँ आप देखेंग अगर माननिय मुख्यमंतरी जी द्वारा समयक विचारो परांत यह निर्णे लिया गया है कि चार धाम यातरा के दोरान श्रधालों की संख्या प्रतेक धाम में प्रती दिन के लिए सीमित रखने के संबंध में पूर्व में लिये गए निर्णे को वापस लिया जाता है माननिय मुख्यमंतरी जी द्वारा यह भी निर्देश दिये गए है कि यातरा काल में रेजिस्टेशन की ऑनलाइन एवम आफ्रेंट प्रकिरिया और्वबत जारी रहेगी क्योंकि यह वेवस्था यात्रियों की ट्रैकिंग में मददगार साबित होती है मतलब दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि अभी इस लिमिटेशन को हटा दिया गया है लेकिन अगर यात्रियों का क्राउट बढ़ता है भीड बढ़ती है तो लिमिटेशन फिर लगाया जा सकता है लेकिन अभी के लिए इस लिमिटेशन को हटा दिया गया है मतलब अभी तो साइट पर स्लॉट एविलेबल नहीं होंगे लेकिन थोड़ी दिर बाद आज या फिर कल में सभी स्लॉट आपको मिल जाएंगे रिजिस्टेशन आप एजिली कर सकते हो अभी स्लॉट एविलेबल नहीं है बट एविलेबल हो जाएंगे आपको साइट पर एजिली हाप रिजिस्टेशन करो और अपना धाम की दर्शन कर सकते हो जो आपकी परेशानी थी मुझे लगता है वो शोट आउट होगे होगी आपकी बहुत बड़ी है यह सच बता रहो है तो लाइफ जरूर करना और शेयर कर देना जो भी बिचारे लोग परेशान हो रहे हैं या थी लोग परेशान हो रहे हैं उनको शेयर कर देना और अभी बहुत सारे व्लॉग्स आने वाले हैं इंफोर्मेटिव आपको guidance मिलने वाली है क्यादारनाथ यातरा से related because हम 10-15 ड ठीक है दोस्तो तो कैसा लगा आपको यह अपडेट मुझे को जरूर बताना हम मिलते हैं दोस्तो आपको ऐसी किसी निव वीडियो में तब तक के लिए कीप सपोर्टेंग केप लबेंग